दोस्तों तूटते जरते बालों की समस्या होगी दूर लगाएं मेती का दाना हेयर पैक दोस्तों सर्दियों को मोसम में ड्राई एस्केल्प्स और इचिंग के कारण बालों की जरों को बहुत नुक्सान होता है खास तोर पर तब जब आप अपने बालों को नमी देने के लिए कुछ भी एश्ट्रा ना करते हो अगर आप रोज अपने बालों के लिए कुछ भी एश्ट्रा करने का वक्त नहीं निकाल पाते हैं तो हर 15 दिन में यह काम कर लेज़ें मेती यानि फेनुग्रिक के सिड्रस फॉलिक एसीड से भरपूर होते हैं मेती दाना में विटामिन के विटामिन सी विटामिन ए और एंटी अक्सीडेंटस भरपूर मत्रा में होते हैं अपनी इसी खुबी के कारणिये हेयर फॉल रुकने का कारगर उपाय है मेती दाना हमारे बालों के सिध्य रूप में दो तरह पाइदा पहुँचता है इसका मास्क बनाकर बालों पर लगाने से या इसकीन समंदी परिसानिया दूर करता है वहीं खाने में इसका इस्तमाल पाचन को ठीक कर रखता है और बलट सरकुलेसर को मेंटेन रखने में मदद करता है इससे बालों को अंदर से पूरा पोसन मिलता है ट्विंस के अलावा मेथी दाना में मिनरल्स, पोटेसियम, केलसियम, आइरन की अच्छी मात्रा होती है यह बालों को हाई प्रोटिन देने का काम भी करता है इसका पेश्ट बालों की जरों में लगाने से बालों को पोसन मिलने का साथी स्केल्प्स और इंफेक्शन जैसी दिक्तों से भी मुक्ती मिलती है मेथी दाना हैर पेक मेथी दाना का हैर पेक बनाने के लिए अपने बालों की लंबाई के हिसाब से मेथी दाना रात को पानी में भीयों कर रख दे सुबह इसको बारिक पिसकर पेश्ट बना ले गुलाब जल और कुछ बुन्द कोर्कोनेट हेयर अयल की डाल दे तैयार पैक को कम से कम 30 मिनट के लिए बालों पर लगाए और फिर ताजे पानी से सेंपू कर ले दो बार इस तरह का पैक यूज करने पर ही आपको अंतर नजर आएगा वीडियो देखने के लिए धन्नवार अमीद करती हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें सेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें वीटी और हेल्थ से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए इसके दसन में दिये हुए हमारे वेबसाइट के लिंक पर क्लिक करें धन्नवार